और अब बात कर लेते हैं भेडियों के आतंकी तो बहराईश में भेडियों की तलाश जा रही है आप इस पूरे ऑपरेशन पर सरकार के पहनी नजर है मुख्यमंत्री योगी की सकती का भी असर देखने को मिल रहा है ओपरेशन भेडियों को लेकर हाई अलर्ट जारी कर दिया क्या है पॉलिस प्रिशासन समित कई विभागों के अधिकारी करमचारी फिल्ट पर इस वक्त मौझूद है आपको बता दे कि आदम खोर भेडिया रात करीब 10 से सुबह 5 बजे के बीच ही हमला करता है और इस दोरान सभी टीमें जो आपर इस वक्त ग्राउंड जीरो पर कांद कर रही है वो रात के 10 बजे से सुबह 5 बजे तक बिल्कुल अलर्ट मोट पड़ है और यहां तक भी कह दिया गया है कि अगर भेडिया दिखता है अगर पकड में नहीं आता है तो उसे गोली माने के भी आदेश दे दिये गाई है तो अब एक तरह से कह लिए इस उपरेशन को जबरदस तरीके से अंजाम दिया जा रहा है क्योंकि वहां जो आम लोग है अब वो इससे बहुत परिशान होका है अब तक कईों को भीडिया ने अपना निवाला बना लिया है कईों को खायल कर दिया है आब वहां के लिए एक तरह से कह लिजिए कि भीडिया आतंग का प्रयाय बन गया है अब इसलिए सियम योगी ने सक्ति के साथ कहा है कि आप जितने भी टीम बना सकते हैं बनाईए फिल्द पर उतरिए बेडियो को पकड़िये और अगर नहीं पकड़ पाते हैं तो फिर इस भेडिया को गोली मारतीजे और अब बात उस भेडिये की करते हैं जिसकी उत्तर प्रदेश की सियासत में एंट्री हो चुकी है निशाने पर अखलेश जादावैं और शुपाल गा था सियम योगी ने ना सिर्फ अखलेश और शुपाल की तुलना भेडिये के आतंक से कर दी बलकि उन्होंनी 2017 से पहले भेडिया काल की भी का भी सिक्र किया है जिन भेडियों के तांडों से पचास-पचास गाओं में देश्यत फैली है जिस भेडिये के आतंक से बच्चा-बच्चा डरा सहमा है अब उस भेडिये पर उत्तर प्रदेश की सियासत आक्रामक हो चुकी है अखलेश यादव ने जैसे ही आदम खोर भेडियों को यूपी की सियासत में एंटर करवाया वैसे ही योगी ने जुबानी एंकाउंटर कर दिया सियम योगी ने भेडियों के आतंक को समाजवादी पार्टी के शासनकाल से जोड़ दिया और बता दिया कैसे 2017 से पहले सियासी भेडिये उत्पात मचा रहे थे चाचा और भुटीजे में होल लगती थी वसूली को ले करके कौन कितना वसूल कर ले एरिया बटे हुए थे मैं देख रहा हूं है इस समय कुछ आदम खोर भेडिया प्रदेश के अंदर अलग अलग जन्पदों में उत्पात मचा रहे हैं और कमोवेस यही स्थिती 2017 के पहले प्रदेश की थी यह लोग उस समय कितनी तबाई मचाई वे थे किसी से चुपावा नहीं है और इनके भी एरिया बटे वे थे वो सूली के कहीं चाचा कहीं बतीजे माह भारत के सारे रिस्पे थे सारे रिस्पे थेले जाएगा माह भारत का दूस्या भी से यहाँ देखने को मिलता थे सीम योगी ने ना सिर्फ समाजवादी पार्टी के शासनकाल को भेडियों की देश्चत से जुड़ा बलकि उन्होंने अकलेश यादव और शिपाल यादव को भी निशाने पर ले लिया सीम योगी ने कहा चाचा भतीजा 2017 से पहले प्रदेश में भेडिया राज लाना चाहते थे भेडियों की तरह इनके भी वसूली के इलाके बटे हुए थे दोनों आदम खोर भेडियों की तरह उत्पात मचा रहे थे योगी की इसी टिपणी पर जब निउज 18 के रिपोर्टर ने अकलेश से सवाल पूछे तो उन्होंने सवाल को नजर अंदाज करते हुए रुख विधान सभा का कर लिया सदन में वाकाइदा लखीमपूर पीलीभी वहराइच सराबस्ती और आपके विजनोर उन जिरों की सुची दी गई कि यहां से लोगों के जंगल से जो जानवार आ रहे हैं जिसकी वज़े से जान जा रही है कई सोर किसान गरीब उनकी जान गई है हम लोगों ने मदद के लिए भी कहा सरकार से की मदद करें इन परिवारों की लेकि कोई मदद नहीं की की सरकार की तरफ से और इधर सरकारी नहीं बता पा रही है कि आखरकार बच्चों को कौन उठा ले जा रहा है सरकारी कन्फ्यूज है स्यासप के इस भेडिया काल में अब जुबानी संग्राम छड़ चुका है पीजेपी 2017 से पहले की देह्षत को जनता के सामने ला रही है तो समाजबादी पार्टी भी अब हमलावर हो चुकी है सरकार 17 के बास यह क्यों निंगेटिव राजनित सरकार क्यों करती है निगेटिव शब्दों का इस्तेमाल क्यों करते है इसके मतलब उनके पास positive बताने को कुछ नहीं है जब positive बताने को नहीं होता है जब आप समाज के अंदर में बरती होए corruption को नहीं रूप पा रहे हो lauder maintenance नहीं हो पा रहे हो समाज में आप विरुजगारी दूर नहीं कर पा रहे हो महला प्यत्या चार बरता चला जा रहा है तब आप पिछली सरकारों को के उपर एक negativity थोपने की कोशिश करते हो यानि जिस भेडिये को निप्टाने के लिए वन विभाग समेथ UP पुलिस दलबल के साथ खेद खलियानों की खाक चान रही है अब उसी भेडिये की तहशत पर सियासब भी जमकर हो रही है और जिक्र 2017 से पहले समाजवादी पार्टी के शासनकाल का हो रहा है प्योर रपोर्ट न्यूज एटीन और कौशांबी में भी आधमकोर भेडिये ने एक बच्चे समय तीन लोगों पर हमला कर दिया भेडिये के हमले में तीनों कंभी रुपसे जखमी हो गए है जिनने इलाच के लिए अस्पताल में एड्मिट कर आ दिया क्या है भेडिये के हमले के बाद इलाके में एक भट्टे के पास तीन जमली जान्वलों की विडियो भी सामने आए जसमें ग्रामणों में देश्चत का माहॉल है ऐसे में आप ग्रामण लाटी और रंडे लेकर रात में आपने मवेशे और परिवार के रखवाली कर रही है करारी थाना शुत्र के निवारी और खोजवापूर गाउं के ये खटना फटर चारी है बहराई सीतापूर के बाद अप कौसांबी में भी भेडियों के खौप से लोग दहसत में हैं कौसांबी के जिला मुख्यालय मंझनपूर से महज 8 किलोमीटर की दूरी पर निवारी गाउं के ग्रामिलों का याद दावा है कि यहां पर भेडियों ने बच्चे समें तीन लोगों पर हमला किया है हलाकि तीनों लोग भेडियों के हमले में चख्मी हुए जिनका एक निजी अस्पताल में इलाज किया जा रहा है हमारे साथ लोग मौजूद हम बातचीत करेंगे जो रात में इस वक्त कहीं न कई भेडियों के खौफ से काउं में पहरा दे रहे हैं हम उसे बात चीत करेंगे क्या घटना घटी थी पहले तो हम उस सक्ष से बात करेंगे जिसके चोट लगी हुई है कैसे चोट लगी आपके इसे बत्चे को हमारी भट्रय ने चला रहे तो हमने समझ उपने बत्चे लोग धगड़ा ठीय होंगे उसके बात मेरी रहे लगा चोट भवर बकर्य न इचे गीर गई नीचे गिर गई तो हमने ऊपर आके देखक औरा चीजआ बकरीम कर लुक्यों ने देखें तो कुछ दूर तक निकल गया था कुछ दूर निकलने के बाद में हम जब उसको बोला कि यह जानवर जा रहा है तो पीछे लौट के हमारे उपर हमला किया कौन सा जानवर था वो जी भेडिया सार था कितने संख्या में थे कितने लोगों पर हमला कि तीन आदमी पर पहुंचा जी एक बच्चा है चोटा दो आदमी तो 35 साल के हैं और भी साथ हमारे साथ हम उनसे बात चीत करेंगो जिस गाउं के ग्रामिल हैं आप इनको देख सकते हैं इनको इनके हातों में लाथी डंडे हैं कहीं न कहीं इस बात के दहसत में हैं कि ये जो खूकार भेडिया हैं जैसा कि ग्रामिलों के ओर से लगातारी दावा किया जा रहा है कि जो हमला किया गया है दिन पर बच्चे समेत तीन लोगों पर वो भेडियों के द्वारा किया ग बच्चे सो रहे हैं जानमर भी बांधे हैं तो मतलब रच्छा का ओंड देखने के लिए तीन लोगों कि संक्या में थे बाकी सब सात में नहीं गए फान्चे थीक और भी लोग हम से बात पिशेद करेंगे आपके हाथ में लाठी है किस बात की दहसा थे आप। दोरा हैं मोखिमंत्र योगी आदितनात का अससे की मिपूल्ट समायरों में हिस्सा लेगे चुक्षरक दिवस के मौके पर प्रदेश भर के 54 शिक्षकों को सम्मानित की आगाः जाएगा दरसल पहरी बार लखनाओ से बाहर दोर आदितनात की आदितनात का भी मिरें? ये कारिक्रम शाम्पू चार तके रखा गया है। आपको बता दे कि बुदवार को गुरकपूर जिले की बैठक हुई थी जसमें तमाम पदाधिकारी भी शामिल हुए थे और अब जालों की बैठक में भी तमाम पदाधिकारी थे बुलाए गया है। मदर्से को सील कर दिया है। करमचारियों और छात्रों को बाहर निकाला गया है जिसके बात अबाध निर्मान के कारण मदर्से को सील किया गया। मदर्से के बाहर नोट इस बिचस्पा कर दिया गया है। हम आपको बता दे कि मदरसे में नकली नोट की छापाई चल रही थी, मदरसे से आपती जनक किताब मिली थी, मदरसे के प्रिंसिपल को पहले ही गिरफतार किया जा चुका है, साथ ये नकली नोट के दो मस्टर माइंड को भी गिरफतार कर लिया गया था। और अब सील की की गई है। पहुंची थी और यहां पर करीब 70 बच्चे थे, 12 प्रवंध कमेटी के लोग थे, इसके साथी साथ यहां पर जो उनके परिवार के लोग रहते थे, तक्रीबन 100 लोग थे, जिने यहां से बाहर निकाला गया और बाहर दिकालने के बाद इस मदरसे को पूरी तरह सील कर दि पहुंची थे, इस बात का यहां पर नोटिस भी लगाया गया है, दरसल यह बताया जा रहा है कि प्रयाग्राज विकास प्राद करण से इसका नक्सा स्युक्रित नहीं है, इसके चलते यह बड़ी कारिवाई यहां पर की गई है, आई बी के साथी साथ एलायू, यूपी, KTS और ESTF यह तमाम जो एजेंसिया हैं, वो लगातार इसकी जाच कर रही है, और इस मामले में विदेशी फंडिंग से लेकर आतंकी कनेक्शन की बात हो, या फिर इस मामले में अवर निर्मार की बात हो, हर एंगिल से कारवाई की जा रही है, और माना है जा रहा है कि यहां पर प्रियागराज विकास प्रात करन की ओर से बुल्डोजर का भी आक्शन देखने को मिल सकता है, सर्वेस दुबे निज़दीन प्रियागराज